नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, मुंह के छालों का घरेलू उपचार हम आपको आज बता रहे हैं। मुंह के छाले काफ़ी आम और असहज होते हैं, यह दर्दनाक होते हैं, साथ ही इनके खुले घावों का रंग सफ़ेद रहता है, इनके आसपास सूजन रहती है, जिस वजह से कुछ भी खा पाना मुश्किल हो जाता है। छाले गालों के अंदर, होंठ, जीभ के नीचे और मुंह के तलवों के नीचे दिखाई देते हैं। मुंह के छाले कई कारणों से होते हैं, जैसे मसालेदार खाना, कब्ज, वंशानुगत कारक, हार्मोनल परिवर्तन, अतिरिक्त अम्लता, आकस्मिक गाल के काटने, तनाव और विटामिन बी, विटामिन सी, लोहा तथा अन्य पोषक तत्वों की कमी से आपको मुंह के छाले हो सकते हैं। मुंह के छाले आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं और सात से दस दिनों के भीतर ये समस्या ठीक भी हो जाती है खुद ब खुद। बड़े और हर्पेटिफॉर्म छाले हालांकि ठीक से होने में काफ़ी समय लेते हैं। मुख्य छाले आमतौर पर गहरे होते हैं और डायमीटर में 10 मिलीमीटर से अधिक होते हैं। हर्पेटिफॉर्म छाले बड़ी संख्या में छोटे छालों के समूह के रूप में दिखाई देते हैं। आज हम आपको मुंह के छालों को ठीक करने के लिए कुछ घरेलू उपाय बताएंगे, जिनके इस्तेमाल से आप बिना किसी परेशानी के इन्हें ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले तो मुंह के छालों को कम करने के लिए मुलेठी की जड़ों का आप प्रयोग करें। मुंह के छालों को मुलेठी की जड़ों से ठीक किया जा सकता है, क्योंकि यह जड़ी बूटी आपके छालों के दर्द और सूजन को कम करती है। इसके अलावा मुलेठी की जड़ें श्लेष्मा झिल्ली पर एक सुरक्षात्मक परत बनाती हैं, जिससे जलन कम होती है। साथ ही घावों को खुलने से भी रोकती है। इसमें सूजन रोधी और रोगाणुरोधी के गुण पाए जाते हैं। मुलेठी की जड़ों का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे ये हम आपको अब बताते हैं। एक चम्मच पीसी हुई मुलेठी की जड़ को दो कप पानी में दो से तीन घंटे तक डाल के रखें। इस मिश्रण को मुंह में लें और उसे कुछ सेकंड्स के लिए ऐसे ही रखें। आप चाहें तो उस पानी को धीरे-धीरे अपने मुंह में कुल्ला करने की प्रक्रिया की तरह चला भी सकते हैं। कुछ सेकंड्स के बाद उस पानी को थूक दें और फिर से यही प्रक्रिया तब तक दोहराएं जब तक आपका मिश्रण ख़त्म नहीं हो जाता है। इसके अलावा दूसरा उपाय है मुंह के छालों के लिए नारियल का दूध। जी हाँ, नारियल का दूध मुंह के छालों के दर्द को कम करने में बेहद फायदेमंद है। नारियल के दूध का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे यह आइए अब हम जानते हैं। एक चम्मच नारियल के दूध में थोड़ा शहद मिलाएं।
इस मिश्रण से अपने प्रभावित क्षेत्रों पर हल्के हल्के मसाज करें। इस प्रक्रिया को पूरे दिन में तीन से चार बार दोहराएँ। इसके अलावा आप सिर्फ नारियल के दूध का भी मुंह के छालों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मुंह के छालों के लिए समुद्री नमक का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। समुद्री नमक और हाइड्रोजन पेरोक्साइड दोनों में ही सूजन रोधी, एंटीसेप्टिक और निसंक्रामक के गुण पाए जाते हैं, इसीलिए आप सामग्री को अलग से या मिलाकर मुंह के छालों के इलाज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं समुद्री नमक का कैसे आप इस्तेमाल करेंगे। एक गिलास गर्म पानी में दो चम्मच समुद्री नमक और तीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड मिला लें। इस मिश्रण को अच्छे से मिलाने के बाद मिश्रण को कुल्ला करने के लिए इस्तेमाल करें। मिश्रण को पूरे दिन एक या दो बार ज़रूर दोहराएं। कोशिश करें कि ये मिश्रण कुल्ला करते समय अंदर न जाए। इसके अलावा अगला उपाय है मुंह के छालों की दवा के रूप में आप धनिए का प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ, धनिए का बीज। धनिए के बीज का मिश्रण एक ayurvedic उपाय है जो मुंह के छालों को काफ़ी राहत देता है, साथ ही सूजन को भी कम करता है। धनिए का बीज का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे ये जानते हैं। अब एक कप गर्म पानी में एक चम्मच धनिए के बीज को डाल लीजिए और उसे उबलने के लिए रख दीजिए। उबलने के बाद उस मिश्रण को छान लें और ठंडा होने के लिए रख दें। इस मिश्रण को अपने मुंह में रखें और इससे कुल्ला करें। इस मिश्रण को पूरे दिन में तीन से चार बार ज़रूर दोहराएं। मुंह के छालों का घरेलू उपाय है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा यानी कि जिसे हम सोडियम बाइकार्बोनेट के रूप में भी जानते हैं। मुंह के छालों का इलाज करने में बेकिंग सोडा बेहद फायदेमंद घरेलू उपाय है। यह विशेष रूप से अम्लीय खाद्य पदार्थों या पेय पदार्थों के कारण होने वाले छालों के लिए बेकिंग सोडा बहुत उपयोगी है। यह एसिड को बेअसर करने में मदद करता है। इसके इस्तेमाल से आपकी सूजन, रोगाणु और बैक्टीरिया को दूर करने में मदद मिलेगी। ध्यान रखें कि बेकिंग सोडा से आपको जलन हो सकती है। अब जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे। एक चम्मच बेकिंग सोडा को थोड़े से पानी में डालें और एक पतला पेस्ट तैयार कर लें। इस पतले पेस्ट को अपने छालों पर लगाएं। इस प्रक्रिया को पूरे दिन में कई बार दोहराने की कोशिश करें। इसके अलावा आप सिर्फ बेकिंग सोडा को भी सीधा अपने मुंह के छालों में लगा सकते हैं। मुंह के छालों का इलाज है शहद। जी हाँ, शहद मुंह के छालों के दर्द को कम करता है। शहद नमी बनाने में मदद करता है, साथ ही उपचार प्रक्रिया को भी एक गति प्रदान करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक गुण भी पाए जाते हैं। तो इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे, आइए जानते हैं। शहद में एक रुई डुबोइए और इसे अपने प्रभावित क्षेत्रों पर लगाइए। आप शहद की जगह पर ग्लिसरीन या विटामिन ई के ऑयल का भी उपयोग कर सकते हैं। मुंह के घावों के लिए यह एक विकिरण चिकित्सा है।
और इसके लिए मनुका शहद का उपयोग करें। अगला उपाय है एलोवेरा मुंह के छालों के लिए बेहद लाभदायक होता है। एलोवेरा जेल या उसके जूस को अपने प्रभावित क्षेत्रों पर लगाएं। इसके इस्तेमाल से आपके छालों में होने वाला दर्द कम होगा, साथ ही यह प्राकृतिक एंटीसेप्टिक के रूप में भी काम करेगा। इसमें जीवाणुरोधी, एंटीफंगल और एंटीवायरल के गुण पाए जाते हैं। रिसर्च से पता चला है कि यह मुंह की स्वास्थ्य समस्याओं के लिए बेहद लाभदायक है, जैसे मुंह के छाले, घाव, मसूड़े की सूजन और लाइकेन प्लेनुस इत्यादि। मुंह के छालों को दूर करने के लिए अजमोद का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मुंह के छालों से छुटकारा पाने के लिए ताज़ा अजमोद की डंठल को चबाएं। इसके एनाल्जेसिक और सूजन रोधी गुण आपको मुंह के छालों से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें फोलिक एसिड और vitamin B one, B two, B six, vitamin C और अन्य गुण शामिल होते हैं। अच्छा परिणाम पाने के लिए अजमोद की डंठल को चबाने के बाद उसके गुदे को लगभग 10 मिनट के लिए अपने प्रभावित क्षेत्रों पर लगाकर रखें। मुंह के छालों के अलावा यह सांस से आने वाली गंध को भी दूर करता है। इसके साथ साथ तुलसी के पत्ते भी मुंह के छाले को दूर करते हैं। मुंह के छाले के इलाज के लिए तुलसी बेहद गुणकारी होती है। इसके अलावा इसमें जीवाणुरोधी, एंटीफंगल और एंटीवायरल के गुण भी शामिल होते हैं। तो आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। चार या पांच तुलसी के पत्तों को अच्छी तरह से धो लें, उन पत्तों को चबाएं और चबाने के बाद थोड़ा पानी के साथ उन्हें निगल लें। इस प्रक्रिया को पूरे दिन में सुबह और शाम को ज़रूर दोहराएं, लेकिन इसमें ध्यान रखें कि तुलसी के पत्तों को कभी भी दांतों से चबा करके नहीं खाना चाहिए, क्योंकि हमारे दांत खराब हो सकते हैं इससे। इसलिए तुलसी पत्ते को या तो सीधा निगल जाइए या फिर उसको पहले ही टुकड़े टुकड़े कर लीजिए, इसके बाद निगल जाइए। हाथ से ही टुकड़े कर लीजिए, दांत से नहीं कुचलना चाहिए या कहें चबाना चाहिए तुलसी पत्ते को, क्योंकि दांतों का लॉस हो सकता है, क्योंकि वो कैल्शियम के बॉन्ड को तोड़ता है। बर्फ मुंह के छाले को दूर कर सकता है। जी हाँ, मुंह के छालों के दर्द को सुन्न करने के लिए बर्फ एक प्रभावी उपाय है। जब आप बर्फ को प्रभावित क्षेत्रों पर लगाते हैं तो ये आपके छालों को ठीक करने के लिए बेहद फायदेमंद होता है। बर्फ को अपने प्रभावित क्षेत्रों पर लगाने से झुनझुनी और जलन जैसे लक्षणों का अनुभव होता है। इन घरेलू उपायों के अलावा कोशिश करें कि आप मसालेदार या अम्लीय खाद्य पदार्थ न खाएं। इसके अलावा अपने दांतों को ब्रश करने के लिए नरम टूथब्रश का उपयोग करें। अगर आपके मुंह के छाले आपकी रोज़ की आदतों को प्रभावित कर रहे हैं तो उपचार के लिए अपने चिकित्सक से इस बारे में बात करें। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। लेकिन इसके साथ साथ आपको एक बात का ख्याल ऑलवेज रखना चाहिए, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य जो है वो सबसे बेशकीमती धन है हमारे लिए। अगर हम स्वस्थ हैं तो दुनिया के हर एक चीज़ हमारे लिए खूबसूरत है। अगर हमारी बॉडी में कोई भी बीमारी घर कर जाती है, आ जाती है, तो हमारे लिए दुनिया की सारी चीज़ें बेकार हो जाती हैं। इसीलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्थ रखना ज़रूरी है। इसके लिए आप उचित मात्रा में पानी का सेवन ज़रूर करें और इसके अलावा अपनी डाइट को ऑलवेज बैलेंस्ड रखें। अगर आप अपने खान पान में नियमित रूप से बदलाव करके हर एक चीज़ को शामिल कर रहे हैं जो कि ज़रूरत होती है, जब शरीर में आपको पता चल रहा है कि मैंने लगातार बहुत दिनों से केवल मीठा मीठा खाना ही खाया है, तो स्वाभाविक सी बात है कि जो आपको चाहिए होगा, विटामिन सी चाहिए होगा, वो नींबू से मिलेगा। आप केवल मीठा खा रहे हैं कुछ एक दिनों से लगातार, तो उसकी कमी तो हो ही रही है शरीर में। इसीलिए अपनी डाइट को बैलेंस रखना ज़रूरी है। सुबह से शाम तक के खाने में ऐसा प्लान बनाएं या डाइट चार्ट बनाएं जिसमें कि हर एक चीज़ शामिल हो, जिससे आप स्वस्थ रह सकें या आपको स्वस्थ रहने में मदद मिल सके। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।